नमस्कार, UFT News 24 में आपका स्वागत है, रुख करते हैं कुछ खास खबरों की ओर विकास खंड सरस्वा के रक्सोला ग्राम सभा में गंदगी से हाल बेहाल, स्वच भारत अभियान की भी उड़ाई जा रही हैं धज्जियां विकास खंड सरस्वा के रक्सोली ग्राम सभा में माननिया प्रधान मंत्री जी के स्वच ताभियान की लगातार धज्जियां उड़ाई जा रही है, इलाके में जगा जगा गंदगी का अंब्यार फैला हुआ है UFT News 24 की टीम जब सलाके में पहुँची तो वहां का नजारा क्या था, आप तस्वीरों में देख सकते हैं आप देख सकते हैं कि किस तरीके से गंदगी चारो तरफ फैली है, हाला देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि शायद ही यहां कभी भी कोई सफाई करमचारी आता हो खेर, यह हालत गाउं की ही नहीं है, ग्राम पंचायत सची वाले की हालत भी बेहत चिंता जनक है ग्राम पंचायत का शौचा ले टूटा हुआ है, कमरे की हालत इतनी खराब है कि शायद ही वहां कोई रह सके इसके अलावा स्वास्टकेंज की हालत भी दयानिय देखी, यहां पर गंदगी का हाल भारत के सवचता भ्यान की सरयाम धज्जियां उड़ा रहा है आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से चोतरफा गंदगी से बुरा हल है कुछ लोगों से बात करने पर हमें पता चला कि शायद ही महीनों में यहां कभी डॉक्टर आता है वहीं जब हमारी टीम ने गाउं का भ्रमन किया तो हमें पता चला कि नालियों को सालों से साफ नहीं कराया गया है इसी कारण हर तरफ गंदगी का अंबार लगा हुआ है ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि जब देश में स्वच्टा के नाम पर हजारों करोडों रुपए लगाये जा रही है ऐसे में इस इलाके पर किसी भी प्रश्रस्निक अधिकारी या किसी भी संस्था की नजर क्यों नहीं पड़ी यह पंचाइद घर ऐसे टूटी भूटी है बूसा किसका भरा हुए है आली कब से सफा नहीं हुई है आइसे गंदगी में आप लोग कैसे गुजारा कर रहED है परधान से आपने बksomेंचे इसके विशे में पेँ हैसे सफाई करमी कैरें नहीं आता है क्यों Perez को नहीं आना है उलत अच्छिव आते हैं अक दिन आते हैं कब रहते हैं? आते हैं बुदवर को आते हैं. केवल महीने में एक बार की सब्ता में एक बार? मैं यहां रहता नहीं हूँ, मैं तो मुम्माई में रहता हूँ. अब आता हूँ तो महीने में एक बार आते हैं. महीने में एक बार? आपको आए बंबे से कितने दिन हो गए? अब कोशांबी से दिलीप सरोज के साथ निहाल शुक्रा की रिपोर्ट इस खबर में इतना ही UFT News 24 के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद